प्रिय छात्राओं, नमस्कार। पहले हमने शाल्मली वृक्ष का वर्णन पढ़ा है और शाल्मली वृक्ष के माध्यम से वृद्ध पुरुष की शारीरिक विशेषताओं का सुंदर चित्रण कवि ने किया है, इसका हमने अध्ययन किया है। अब इसी शाल्मली वृक्ष की और विशेषताओं का कवि चित्रण कर रहा है, जो इस अनुच्छेद में हम पढ़ेंगे। स्वसमीपवर्तीनाम ऊपरी संचरताम गगन तल गमन खेद आयासितानाम रविरथ तुरंगमाणाम श्रिक परिश्रुतैः फेनपटलैः संदेहित तूलराशिभिः धवलीकृत शिखर शाखः वन गज कपोल कंडूयन लग्न मद निलीन मत्त मधुकर मालेन लोह श्रृंखला बंधन निश्चलेन इव कल्प स्थायिना मूलेन समुपेतः। कोटर अभ्यंतर निविष्टैः स्फुरद्भिः सजीव इव मधुकर पटलैः दुर्योधन इव उपलक्षित शकुनी पक्षपातः नलिननाभ इव वनमाला उपगूढ़ः नवजलधर व्यूह इव नभसी दर्शित उन्नतिः अखिल भुवन तल अवलोकन प्रासाद इव वनदेवतानाम अधिपतिः इव दंडक अरण्यस्य नायक इव सर्ववनस्पतीनां सखा इव विन्ध्यस्य शाखा बाहुभिः उपगुह्य इव विंध्याटवीम् अवस्थितो महान जीर्णः शाल्मली वृक्षः। यहाँ शाल्मली वृक्ष की ही बाह्य स्वरूप और उसी की विशेषताओं का कवि ने चित्रण किया है। स्वसमीपवर्ती नाम शाल्मली वृक्ष के विषय में कवि कहते हैं कि स्वसमीपवर्ती नाम अपने समीप में ही, अपने निकट में ही, ऊपरी संचरताम ऊपर विचरण करने वाले, गगन तल गमन, गगन तल गमन आकाश तल से, आकाश मार्ग से गमन करने के कारण, जाने के कारण, खेद आयासिता नाम उस गमन के या चलने के खेद परिश्रम से आयासिता नाम थके हुए परिश्रांत रवि रथ तुरंगमाणाम सूर्य के रथ के घोड़ों के शिक ओष्ठों के प्रांत भाग को शिक कहते हैं, तो ओष्ठों के प्रांत भागों से या किनारों से परिश्रुतैः जरते हुए संदेहित तूल राशि भी है, तूल राशि भी ही रुई के ढेर का, रुई के समूह का संदेह उत्पन्न करने वाले फेन पटलैः, फेन समूह, जाग समूह के द्वारा धवलीकृत शिखर शाखा, सफेद बना दी गई शिखर शाखा, शाखाओं के ऊपरी भाग वाला। कवि यह बताना चाह रहे हैं कि शाल्मली वृक्ष की जो ऊपरी जो शाखाएं थी, शाखाओं का जो सबसे ऊपर वाला भाग था वो इतना अधिक ऊंचा था कि कवि यहाँ कल्पना कर रहे हैं कि मानो सूर्य के जो गोड़े हैं, जो आकाश मार्ग से जाते हैं, तब वो थक जाते हैं और थकने के कारण उनके मुख से जाग निकलता है और वो जाग ही मानो शालमली वृक्ष के ऊपरी भागों पर गिर गया हो। वैसे स्वाभाविक रूप से शालमली वृक्ष की जो ऊपर की जो शाखाएं थी वो कुछ कुछ सफ़ेद हो गई थी। तो कवि ने यहाँ सुंदर कल्पना की है और वो ऐसी लग रही थी जैसे रुई का ढेर हो, रुई का समूह हो। वनगज कपोल कंडूयन लग्न मद निलिन मत मधुकर मालेन लोह श्रृंखला बंधन निश्चलेन एवं कल्प स्थायिना मूलेन समुपेतः। वन गज कपोल, वनगज जंगली हाथियों के द्वारा कपोल कंडुयन, कपोल कपोल स्थलों को कंडुयन खुजालने से लग्न लगे हुए, मद मद जल में निलीन, निलीन यानी चिपटे हुए, लिपटाए हुए, मत मधुकर मालेन, मत मदमस्त, मत वाले मधुकर मालेन, मधुकर भंवरों, भंवरों की पंक्ति से लोह श्रृंखला बंधन निश्चलेन इव, मानो लोह श्रृंखला लोहे की जंजीर के द्वारा बंधन निश्चलेन दृढ़ता से बंधन बांध दिए गए और कल्प स्थायी ना प्रलय काल तक स्थायी रूप से कर दिए गए या प्रलय काल तक स्थिर कर दी गई मूलेन समुपेतः जड़ से युक्त। कवि ने यहाँ भी सुंदर कल्पना की है। जंगली हाथी जिनके कपोल स्थलों से, गालों से मधजल स्रवित होता है, मधजल गिरता है, जब उनके खुजली आती है तो वो शालमली वृक्ष की शाखाओं पर खुजली करते हैं और खुजलने से उनका जो मज्जल है नीचे गिरता जाता है और शालमली वृक्ष के जड़ में वो मधजल इकट्ठा होता जाता है। तो कवि ने यहाँ कल्पना की है मानो मधजल पर भंवरे मज्जल की सुगंध से आकर्षित होकर वहाँ नीचे जड़ प्रदेश में भंवरे ही भंवरे एकत्रित हो गए हैं। तो कवि यहाँ कल्पना करते हैं कि मानो लोहे की जंजीर से उस शालमली वृक्ष की जड़ प्रदेश को बांध कर स्थिर कर दिया गया हो कि कल्पांत काल तक, प्रलय काल तक भी वो हो शालमली वृक्ष टिका रहेगा, स्थिर रहेगा। भंवरे काले होते हैं, इसलिए यहाँ कवि ने लोह श्रृंखला का प्रयोग किया है। लोहे की जंजीर भी काली होती है। लोहे की जंजीर से दृढ़ता से, मजबूती से मानो उस शालमली वृक्ष की जड़ को बांध दिया गया हो, ऐसा प्रतीत हो रहा था जब शालमली वृक्ष के जड़ प्रदेश में मदजल पर काले काले भंवरे इकट्ठे हो गए थे। कोटर अभ्यंतर निविष्टैः स्फुरद्भिः सजीव एवं मधुकर पटलैः कोटर अभ्यंतर, उस शालमली वृक्ष की कोटरों के अभ्यंतर भीतर निविष्टैः प्रविष्ट हुए, स्फुरद भी ही और स्फुरद भी ही चमकते हुए, स्फुरित होते हुए, फड़कते हुए, मधुकर पटलैः, मधुकर का अर्थ है भ्रमर, पटल यानी समूह, भंवर समूहों के द्वारा, भ्रमर समूहों के द्वारा मानो वह वृक्ष सजीव, सजीव एवं मानो वह वृक्ष प्राणधारी सा, जीवनधारी सा, सचेतन सा प्रतीत हो रहा था। यहाँ शालमली वृक्ष की जो खोखल है उसमें भंवरे गुंजायमान हो रहे थे, गुंजार कर रहे थे और फड़क रहे थे, स्फुरित हो रहे थे, चमक रहे थे। तो कवि ने कल्पना की ये भंवरों की गुंजार के द्वारा वह शालमली वृक्ष मानो प्राणधारी सा प्रतीत हो रहा था। दुर्योधन, यहाँ तक तो कवि ने सुंदर उत्प्रेक्षा की सृष्टि की है। अब दुर्योधन एवं उपलक्षित शकुनी पक्षपात, यहाँ से कवि ने श्लिष्ट उपमा का प्रयोग किया है। श्लेष पर आधारित उपमा अलंकार कवि की विशिष्टता रही है, उसी का कवि ने यहाँ प्रयोग किया है। दुर्योधन एवं उपलक्षित शकुनी पक्षपात, शकुनी दुर्योधन के मामा थे, तो एक अर्थ है दुर्योधन के मामा शकुनी और दूसरा अर्थ है पक्षी। तो शकुनी के प्रति, अपने मामा शकुनी के प्रति पक्षपात को उपलक्षित प्रदर्शित करने वाले दुर्योधन एवं दुर्योधन के समान जहाँ शकुनी पक्षपात, शकुनी पक्षियों के पक्षपात, पंखों का गिरना उपलक्षित देखा गया है, देखा जा रहा था, दिखाई दे रहा था, मतलब पक्षियों के पंख वहाँ उस शालमली वृक्ष के नीचे गिरे हुए थे। नलिन नाभ इव वनमाला उपगूढ़ नवजलधर व्यूह इव नभसी दर्शित उन्नति। नलिन नाभ इव वनमाला उपगूढ़, वनमाला में श्लेष यहाँ वनमाला से युक्त, वनमाला घुटनों तक लंबी माला जो विष्णु धारण करते हैं, तो वनमाला से उपगूढ़ मतलब युक्त नलिन नाभ एव विष्णु के समान वह शालमली वृक्ष वनमालाओं से, वन वृक्षों की श्रेणियों से युक्त था। नलिन नाभ का एक अर्थ यह है कि विष्णु की नाभि में से नलिन कमल उत्पन्न हुआ था, इसलिए उन्हें नलिन नाभ कहा जाता है। नव जलधर व्यूह इव नभसी दर्शित उन्नति है। नभसी के दो अर्थ हैं, श्रावण मास और आकाश। नभसी अर्थात श्रावण मास में दर्शित उन्नति है नव जलधर व्यूह, नवीन बादलों का समूह जैसी अपनी दर्शित उन्नति ऊंचाई को प्रदर्शित करता है, उन्नता को दिखाता है, ऊंचेपन को दिखाता है, बहुत अधिक आकाश में ऊंचाई तक छा जाता है। ऐसे ही वहाँ नव नवीन बादलों के समान वह वृक्ष नभसी आकाश में उन्नति दर्शितः, अपनी ऊंचाई को प्रदर्शित कर रहा था, दिखा रहा था, अर्थात वह वृक्ष अत्यधिक ऊंचा था। अखिल भुवन तल अवलोकन प्रासाद एवं वन देवता नाम। अखिल भुवन तल समस्त भूमंडल को अवलोकन, अवलोकन यानी देखने के लिए वन देवता नाम एवं प्रासाद, मानो वन देवियों का प्रासाद हो, महल हो। यहाँ से पुनः उत्प्रेक्षा अलंकार प्रारंभ हो गया है। समस्त पृथ्वी मंडल को देखने के लिए वन देवियों का प्रासाद या महल उच्च अटारिका हो। अधिपति है इव दंडक अरण्य से, दंडक वन का मानो वह शालमली वृक्ष अधिपति हो, स्वामी हो, क्योंकि अत्यधिक ऊंचा था इसलिए इसे अधिपति कहा गया है, और बहुत अधिक ऊंचा था इसलिए उसे वन देवियों का उच्च स्थल पर अवस्थित प्रासाद कहा गया है, मालसा कहा गया है। मतलब वहां से संपूर्ण पृथ्वी का नजारा देखा जा सकता है। नायक इव सर्व वनस्पति नाम, मानो समस्त वनस्पतियों का नायक हो, नेता हो, सर्वाधिक ऊंचा था इसलिए उसे नायक भी बताया है। सखा इव विंध्यस्य, मानो विंध्य पर्वत का सखा हो, मित्र हो। विंध्य पर्वत भी विशाल काय है और ऐसे ही वह वृक्ष भी विशाल तम था, फैला हुआ था। शाखा बाहु भी उपगुह्य इव विंध्याटवीम, शाखा बाहु भी शाखा रूपी भुजाओं, यहाँ रूपक अलंकार है, शाखा रूपी भुजाओं के द्वारा उपगुह्य इव मानो आलिंगन किए जाता हुआ विंध्याटवीम, विंध्याटवी का, तो विंध्याटवी का मानो अपनी शाखा रूपी भुजाओं के द्वारा आलिंगन करता हुआ महान जीर्ण शाल्मली वृक्ष अवस्थितः, महान विशालकाय जीर्ण पुरातन शाल्मली वृक्ष अवस्थितः, सेमड़ का पेड़ था, बहुत पुराना शालमली का वृक्ष था। तो कवि के यहाँ हम अलंकार योजना के विषय में लिखेंगे। कवि ने अलंकारों के माध्यम से अपने विषय वस्तु को अत्य-, अत्यधिक सुंदर और चारु बना दिया है। श्लिष्ट उपमा अलंकार के द्वारा उस वर्णन में जान सी भरती है, जीवंतता ला दी है। सुंदर चित्रण यहाँ कवि ने किया है। उत्प्रेक्षा का प्रयोग है और श्लिष्ट उपमा अलंकार का कवि ने प्रयोग किया, लेकिन अलंकारों से कहीं भी कवि का गद्य दुरूह नहीं हुआ है। यह कवि बाणभट्ट की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता है। अपितु और अधिक विषय वस्तु उभर कर कवि के द्वारा प्रस्तुत की गई है।
तो नित नूतन और सुंदर कल्पनाओं के माध्यम से इस गद्यांश में कवि ने शालमली वृक्ष के बाह्य स्वरूप का पुनः चित्रण किया है। यहाँ यहाँ धवलीकृत, धवलीकृत में धवल च्वी प्रत्यय है, क्री धातु और त प्रत्यय है। च्वीकृत, च्वी प्रत्यय का प्रयोग कवि की अपनी विशिष्टता रही है। अभूत तद्भाव च्वी सूत्र से यहाँ च्वी प्रत्यय कवि ने किया है। अब हम अगला अनुच्छेद देखेंगे। तत्र च शाखा अग्रेषु कोटर उदरेषु पल्लव अंतरेषु स्कंद संधिषु जीर्णवल्कल विवरेषु च महा अवकाशतया विश्रब्ध विरचित कुलाय सहस्राणि दुरारोहतया विगलित विनाश भयानि नानादेश समागतानि शुक शकुनि कुलानि प्रतिवसन्ति स्म। यैः परिणाम विरल दल संहतिः अपि स वनस्पतिः अविरल दल निचय श्यामल इव उपलक्ष्यते दिवानिशं निलीनैः। अग्रिम जो यह अनुच्छेद है, इससे पूर्व एक और विशेषता पिछले अनुच्छेद की बताना आवश्यक है। कवि ने भुवन अवलोक प्रसाद शब्द का प्रयोग किया है। कवि बाणभट्ट का पांडित्य से सूचित होता है। कवि बाणभट्ट प्राचीन स्थापत्य कला से भी परिचित थे। जो भुवन अवलोक, जो प्रसाद ऊंचाई पर जो महल की जो अट्टारिका होती थी, वह वहाँ से संपूर्ण नीचे का दृश्य या नज़ारा देखा जाता था। प्रकृति की छटा वहाँ से राजा रानी देखते थे। इसी संदर्भ में कवि ने प्रयोग किया है और साथ ही शकुनी का और नलिन नाभ का प्रयोग किया है। इससे कवि का महाभारत संबंधी और पौराणिक ज्ञान भी कवि का उजागर होता है। तत्र च, अब इसका देखिए अनुवाद। तत्र च शाखा अग्रेषु कोटर उदरेषु, और उस शालमली वृक्ष की शाखाओं के अग्रभागों में कोटर उदरेषु कोटरों के मध्य पल्लव अंतरेषु पत्तों के मध्य में स्कंद संधिषु, स्कंद यानी तने प्रकांड, तनों के संधि स्थलों में, संधि स्थलों पर जीर्ण वल्कल विवरेषु, जीर्ण अर्थात पुरानी, पुरानी छालों के विवर यानी छिद्र, पुराने छालों के छिद्रों में च महाअवकाशतया अत्यधिक स्थान होने के कारण, बड़ा रिक्त स्थान होने से विश्रब्ध विरचित कुलाय सहस्राणि, विश्रब्ध निशंक होकर बिना किसी डर के, बिना किसी शंका के, बिना किसी भय के कुलाय शस्त्राणि शस्त्राणि कुलाय हजारों घोंसले विरचित बनाकर दुरारोहतया दुरारोहतया चढ़ने में कठिन होने के कारण विगलित विनाश भयानी, विनाश के भय से विगलित रहित हुए, निश्चिंत हुए, गिरने के भय से रहित हुए, नाना देश समागतानि विभिन्न देशों से आए हुए शुक शकुनी कलानी प्रति वसंती स्म। शुक तोते और शकुनी पक्षियों के कुलानी झुंड प्रति वसंती स्म वहां रहते थे। ये ही परिणाम विरल दल सहति अपि स वन स वनस्पति ह अविरल दल निचय श्यामल एव उपलक्ष्यते दिवानिशम निलिनैः। यही जिन, यही से तात्पर्य जिन पक्षियों के दिवानिशम रात दिन, दिन रात निलिनई यानी छिपे हुए, तो जिन पक्षियों के दिन रात छिपे हुए रहने के कारण परिणाम विरल दल, परिणाम यानी परिणत अवस्था में भी, परिपक्व अवस्था में भी पुरातन होने के कारण या बुढ़ापे के कारण विरल दल साथी अपि कम दल यानी पत्ते, कम पत्तों के साथ ही समूह वाला अपि होने पर भी स वनस्पति वह शालमली वृक्ष अविरल दल नीचे, अविरल यानी सघन बहुत अधिक प्रचुर, दल यानी पत्तों, नीचे यानी समूह, सघन पत्तों के समूह वाला होने के कारण श्यामल एवं उपलक्ष्यते मानो श्यामवर्णी सा दिखाई पड़ता था। अर्थात वह वृक्ष श्यामवर्णी हरा भरा सघन दिखाई पड़ता था। श्यामल शब्द का प्रयोग, श्याम शब्द का प्रयोग साहित्य में नीले, काले और हरे तीनों रंगों के लिए होता है। शालमली वृक्ष पक्षियों के उस वृक्ष पर बैठे रहने के कारण या पत्तों में वो छिपे रहते थे, इसलिए चाहे उसमें पत्ते कम थे फिर भी वो सघन और घना दिखाई पड़ता था। सुंदर उत्प्रेक्षा यहाँ पे भी कवि ने की है। और इतना अधिक सघन था और इतना अधिक विशाल शालमली वृक्ष था कि अनेक स्थानों से आए हुए तोते और पक्षियों के झुंड वहाँ निशंक होकर बिना किसी भय के निवास करते थे। इस प्रकार से शालमली वृक्ष का वर्णन यहाँ समाप्त होता है। सुंदर चित्रण कवि ने शालमली वृक्ष का किया है। प्रिय छात्राओं, आपसे एक निवेदन है कि इस चैनल को S M M A zero four doctor Saroj Mehta इस चैनल का लिंक दिया जा रहा है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और लाइक अवश्य करें। इसी प्रकार के वीडियो आगे भी आपको डाले जाएंगे, मिलते रहेंगे। धन्यवाद।